हे दोस्तों, ilearn में आपका स्वागत है। आज हम स्नेक एंड द मिरर का Part 2 का वीडियो करने वाले हैं। अगर आपने इसके Part 1 का वीडियो नहीं देखा है तो टॉप राइट कॉर्नर पे उसका लिंक है, उसे क्लिक करें और ज़रूर देखें। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमने पिछले पार्ट में देखा था कि जो हमारे नरेटर हैं वो रूम में बैठ के अपनी किताब निकाल के पढ़ रहे थे एंड अचानक से उनको आवाज़ सुनाई देती है पीछे कुछ गिरने की, एंड सडनली उनको क्या रियलाइज़ होता है कि उनके ऊपर सांप चढ़ गया है। I didn't jump, I didn't tremble, I didn't cry out. There was no time to do any such thing. The snake slithered along my shoulder and coiled around my left arm above the elbow. The hood was spread out and its head was hardly 3 or 4 inches from my face. I didn't jump. मैं उचका नहीं, मैं उछला नहीं, मैं उचका नहीं। I didn't tremble. Tremble यानी कप कपाना। सो मैं कप कपाया नहीं, बिल्कुल भी मोशन नहीं की मैंने। I didn't cry out, मैंने चिल्लाया भी नहीं। I didn't shout. Cry out का मतलब शाउट। सो मैं ना उछला, ना कप कपाया, ना मैं चिल्लाया। इन सब चीज़ों के लिए मेरे पास समय नहीं था। The snake slithered along my shoulder. Slither करना यानी, स्लिदर नॉर्मली जो वर्ड है स्पेशली रेप्टाइल्स या मोस्टली स्नेक्स के लिए यूज़ करते हैं। स्लिदर करना यानी रेंगना। सांप के जैसे मोशन में रेंगने को आप स्लिदरिंग कहते हैं, एकदम चुपके से बिना साउंड किए। So there is another word जिसको आप क्रॉलिंग कहते हैं, जिसका भी मतलब रेंगना होता है, बट जो स्लिदर है वो बेसिकली सांप की तरह रेंगना, you can say. तो वो रेंग के मेरे शोल्डर तक आ गया और उसने क्या किया, मेरे लेफ्ट आर्म को कॉइल कर लिया एल्बो से ऊपर। सो एल्बो से ऊपर बेसिकली उनका जो बाइसेप का एरिया है उसको पूरा उसने कर्ल कर लिया। उसके अराउंड उसने क्या कर लिया, अपने आप को कॉइल कर लिया, घेर लिया और उनको उसमें जकड़ लिया। The hood was spread out, जो उनका हुड यानी फन, तो जो कोबरा का फन है वो फैला हुआ था, फैल गया, स्प्रेड आउट। और उसका जो फेस था वो हार्डली 3 से 4 इंच जो है उनके फेस से था। तो उसका जो सर था वो नरेटर के फेस से 3-4 इंच दूर ही था। It would not be correct to say merely that I sat there holding my breath. I was turned to stone. तो अब वो क्या बोल रहे हैं, ये सही नहीं होगा कहना कि मैं सिर्फ, मेरली का मतलब होता है ओनली, सिर्फ, कि ओनली मैं क्या कर रहा था वहाँ पे, अपने सांस को रोके बैठा था, मैं पत्थर बन चुका था। तो वो <laughs> कहना चाह रहे हैं कि उन्हें इतना ज़्यादा डर लग रहा था कि वो एकदम इतना कम मोशन कर रहे थे, बिकॉज उनको लगा था बिल्कुल अगर आप हिल जाओगे एकदम से अलार्म्ड हो जाएगा तो उन्हें डस लेगा, तो एकदम से स्टिफ हो गए वो, एकदम स्टोन की तरह वो बैठ गए। तो it I was turn to stone का मतलब एकदम स्टिफली बैठ गए। देयर इज अनदर वर्ड, एक दूसरा वर्ड है, काफ़ी अच्छा वर्ड है जो इसके लिए यूज़ होता है, that is petrified. In fact जब आप शॉक हो जाते हो और हिल नहीं पाते हो शॉक की वजह से, तो आप पेट्रीफाइड वर्ड का यूज़ करते हैं। पेट्रीफाइड वर्ड जो है इसका मतलब होता है टर्न टू स्टोन, एंड इसमें जो पेट्री वर्ड होता है that is coming from Petra, इसका मतलब होता है स्टोन। सो पेट्रीफाइड होना है ना, it's like stonified हो गया आप, मतलब आप स्टोन में कन्वर्ट हो गए। So I was turn to stone की जगह वो ये भी कह सकते थे I was petrified. But my mind was very active, but मेरा दिमाग बहुत एक्टिव था, दिमाग बहुत चल रहा था उस समय, क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। The door open into darkness, तो जो उनका रूम का डोर था वो बाहर अंधेरे में खुला हुआ था, मतलब बाहर पूरा अंधेरा छाया हुआ था। Room was surrounded by darkness, room में चारों तरफ अंधेरा था। In the light of the lamp I sat there like a stone image in the flesh. So पूरा अंधेरा था चारों तरफ, एंड उस लैम्प की रोशनी में मैं बैठा था एक पत्थर की तरह। In the flesh, in the flesh का मतलब होता है इन पर्सन। तो मैं वहाँ पे एक स्टोन इमेज की तरह बैठा हुआ था। तो इन शॉर्ट वो कह रहे थे कि मैं उस लैम्प के सामने सिर्फ बैठा हुआ था और कुछ नहीं कर पा रहा था। I felt then the great presence of the creator of this world and this universe. God was there. Suppose I said something and he did not like it. I tried in my imagination to write in bright letters outside my little heart the words, O God. उस समय मैं क्या फील कर रहा था? मैं भगवान की प्रेजेंस को, इस दुनिया को जिसने बनाया, जो क्रिएटर हैं, जिसने इस दुनिया को बनाई है, इस पूरे ब्रह्मांड को, यूनिवर्स यानी ब्रह्मांड, इस पूरे ब्रह्मांड को बनाया है, उसकी प्रेजेंस को मैं फील कर रहा था। भगवान वहाँ पे थे। नॉर्मली आप जब भी इस तरह की डेंजरस सिचुएशन में होते हो तो आपको लगता है कि आपके पास डेथ जो है आने वाली है, एंड इन those moments आपको एकदम ऐसा लगने लगता है गॉड की प्रेजेंस है, बस भगवान ही आपको बचा सकता है। इवन दो आप पूरी ज़िंदगी भगवान पे ना विश्वास करते हो, हो सकता है कि आप नास्तिक हो, बट ऐसे मोमेंट्स में आपको जब आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है तो अचानक से आपको भगवान दिखने लगते हैं। इनफैक्ट अगर आप रिलीजियस पर्सन है तो डेफिनेटली आप उस मोमेंट में भगवान को याद करेंगे। तो वो उस समय भगवान को याद कर रहे थे, तो गॉड वॉज, उनको लग रहा था कि भगवान वहाँ पे हैं। एंड वो सोचे थे कि अगर मैंने इस समय कुछ ऐसा सोचा या कहा जो उनको पसंद नहीं आया, तो क्या कर रहे थे, अपने इमेजिनेशन में, अपने सोच में वो एकदम ब्राइट लेटर्स में अपने दिल के ऊपर लिख रहे थे, ओ गॉड, हे भगवान। There was some pain in my left arm, it was as if a thick leaden rod, no, a rod made of molten fire was slowly but powerfully crushing my arm. The arm was beginning to be drained of all strength. What could I do? फिर उनको कुछ दर्द महसूस हुआ अपने लेफ्ट आर्म में, जहाँ पे इस सांप ने कॉइल करके रखा था। सो बेसिकली इस तरह से नॉर्मली आपने देखा होगा कि सांप जो है कॉइल कर लेते हैं आपके बॉडी पार्ट को, एंड यहाँ पे बेसिकली उनका एल्बो से ऊपर का पार्ट उन्होंने कॉइल किया था, not something like this is opposite. तो इस एरिया को उसने पूरा कॉइल करके रखा हुआ था, एंड उनको ऐसा लग रहा था कि वो जो है एक थिक लेडन रॉड है। सो लेडन यानी लेड से बना हुआ।
तो बेसिकली लेड एक सब्सटेंस है, उस सब्सटेंस से बना हुआ रॉड लगा उनको। फिर वो सोच रहे कि नहीं, वो रॉड जो है मोल्टन फायर था, एकदम पिघली हुई आग की तरह उनको फील हो रहा था। और स्लोली धीरे धीरे बट पावरफुली बट पूरी ताकत के साथ उनके आर्म को क्या कर रहा था, क्रश कर रहा था। तो ये जो है बेसिकली आपने देखा होगा कि सांप इसी तरह से क्रश करते हैं अपने प्रे को भी, या किसी भी जगह वो कॉइल करते हैं तो उसको पूरी तरह से ग्रिप करने की कोशिश करते हैं। तो वो उनके साथ भी अभी एग्जैक्टली यही हो रहा है। तो उनके आर्म को पूरा क्रश कर रहा है वो। एंड इनफैक्ट बहुत ज़्यादा पावर होती है स्नेक में, because पूरी बॉडी के मसल से वो आपके उस छोटे से एरिया को क्रश करते हैं। तो उनको अब बहुत ज़्यादा दर्द भी महसूस हो रहा था एंड उनको ऐसा लग रहा था कि ये पिघली हुई आग की तरह वो जो है उनके साथ अराउंड सराउंड किया हुआ है। The arm was beginning to be drained of all strength. What could I do? And अब जो है आर्म पूरी शक्ति जो उसकी ड्रेन हो रही थी, मतलब ख़त्म हो रही थी। अब वो सोचा मैं क्या करूं। At my slightest movement the snake would strike me. Death lurked 4 inches away. Suppose it struck. What was the medicine I had to take? There were no medicines in the room. I was but a poor, foolish and stupid doctor. I forgot my danger and smiled feebly at myself. वो क्या सोच रहे हैं कि मेरे छोटे से भी मूवमेंट के कारण ये स्नेक जो है मुझे स्ट्राइक करेगा, अटैक करेगा। स्ट्राइक करना यानी अटैक करना। और जो डेथ है उनकी सिर्फ 4 इंचेस दूर है। तो इसका जो हेड था सांप का 4 इंचेस अवे था एंड उनको पता था कि जो मौत है उनकी सिर्फ 4 इंच दूर है। एंड सपोज उसने स्ट्रक किया तो मुझे कौन सी मेडिसिन लेनी चाहिए। इनफैक्ट ये हमारे साथ होता है, जब भी हम डेंजर की सिचुएशन में होते हैं तो अब हम सोचने लगते हैं कि अगर ये होगा तो हम क्या करेंगे, ये होगा तो हमें ये मेडिसिन लेना पड़ेगा, हमें यहाँ जाएंगे, ये करेंगे, ये मेडिसिन ले लेंगे, अगर ये मेडिसिन काम नहीं है तो ये करेंगे। इनके केस में फॉर एग्जांपल ये सोच सकते हैं कि मैं कुछ कपड़ा बांध दूंगा, मैं दौड़ के यहाँ जाऊँगा। तो ये सोच रहे हैं, इनका दिमाग बहुत तेज़ी से चल रहा है, जैसे उन्होंने कहा था कि उनका दिमाग बहुत एक्टिव है। तो सोच रहे हैं कि वो क्या करेंगे, कौन सी मेडिसिन लेनी चाहिए। बट फिर उनको क्या ख्याल आता है कि उस रूम में कोई मेडिसिन ही नहीं है, वो गरीब हैं और बुद्धू हैं और एकदम पागल हैं। सो उन अपने आप को क्या कह रहे हैं, फूलिश और स्टूपिड कह रहे हैं, बेवकूफ़ हैं वो और गरीब भी हैं। और वो अपने इस फूलिशनेस पे बेसिकली स्माइल कर रहे थे, तो अपने डेंजर को भूल गए और उन हल्की सी स्माइल कर रहे थे। तो बेसिकली आयरनी है सिचुएशन में। सो स्माइल फीबली, फीबली यानी वीकली, एकदम कमज़ोर सी स्माइल दे रहे हैं खुद के ऊपर। क्यों वो कर रहे हैं? बिकॉज ये आयरॉनिक सिचुएशन है कि वो खुद डॉक्टर हैं बट उनके पास मेडिसिन नहीं है। It seemed as if God appreciated that. The snake turned its head and looked into the mirror and saw its reflection. तो क्या सोच रहे थे? ऐसा लग रहा है कि गॉड खुद अप्रिशिएट करे इस मोमेंट को कि क्या आयरनी है, देखो कि ये डॉक्टर हैं, इसके पास कोई भी मेडिसिन नहीं, इनकेस कुछ हो जाए तो। उस दौरान क्या होता है, स्नेक अपना सर घुमाता है, टर्न्स इट्स हेड, और वो मिरर में देखता है और अपनी रिफ्लेक्शन देखता है, अपनी जो मिरर इमेज है वो देखता है।
I do not claim that it was the first snake that had ever looked into a mirror, but it was certain that the snake was looking into the mirror. तो क्या बोल रहे हैं, मैं ये क्लेम नहीं करता हूँ कि ये पहला स्नेक है जो कभी किसी आईने में देखा होगा खुद को, बट ये पक्का है कि ये स्नेक इस आईने को ज़रूर देख रहा था। तो मुझे नहीं पता ये पहला स्नेक है कि नहीं, बट इतना पता है कि ये स्नेक पूरी श्योरिटी के साथ इस मिरर को देख रहा है। Was it admiring its own beauty? क्या वो अपनी ब्यूटी को एडमायर कर रहा है, अपनी ब्यूटी, अ, की प्रशंसा कर रहा है जैसे वो खुद कर रहे थे पहले? Was it trying to make an important decision about growing a mustache और यूजिंग आई शेडो एंड मस्करा और wearing a vermilion spot on its forehead? और वो सोचे क्या मेरी तरह जैसे वो इंपॉर्टेंट डिसीजन लेने की कोशिश कर रहे थे, क्या वो इंपॉर्टेंट डिसीजन ले रहा है कि उन्हें एक मूंछ उगानी चाहिए उसे, कि उसे आई शेडो यूज़ करना चाहिए या कुछ मस्करा यूज़ करना चाहिए, स्पेशली लड़कियों के लिए मेकअप का सामान होता है, या, अ, उन्हें कुछ सिंदूर लगाना चाहिए। वर्मिलियन स्पॉट, बेसिकली वर्मिलियन आप सिंदूर को कहते हैं, बट वर्मिलियन स्पॉट का मतलब हो सकता है कि या तो वो एक बिंदी लगाएँ या बेसिकली मांग में, अ, सिंदूर भरें। तो यहाँ पे वो, अ, ऑन इट्स फोरहेड बोल रहे हैं, तो it's, it's, it's kind of clear कि वो बिंदी की बात कर रहे हैं। तो वो सिंदूर, अ, अपने फोरहेड पे लगाएँ। तो वो ये कहने की कोशिश करें कि अगर वो मेल हुआ तो मुस्टैच के बारे में सोच रहा होगा, अगर फीमेल हुआ तो इन सब चीज़ों के बारे में सोच रहा होगा। I did not know anything for certain. What sex was the snake? Was it male or female? I will never know. For the snake unwound itself from my arm and slowly slithered into my lap. From there it crept onto the table and moved towards the mirror. Perhaps it wanted to enjoy its reflection at closer quarters. मुझे कुछ भी सर्टेनिटी से पता नहीं था, मतलब मुझे पक्के से, सर्टेन यानी पक्के से, तो मुझे कुछ भी पक्के से पता नहीं था कि क्या चाहता था वो snake. What sex was this snake? So उस स्नेक का सेक्स क्या था, वेदर क्या वो मेल था क्या वो फीमेल था। तो यहाँ पे sex basically referring to gender. I will never know, मुझे कभी भी पता नहीं चलेगा। For the snake unwound itself, क्योंकि स्नेक ने क्या किया, अपने आप को अनवाउंड किया, अपने आप को खोला उनके हाथ से, एंड वो धीरे धीरे उनके लैप तक रेंग के गया, फिर वहाँ से टेबल पर गया, एंड वो फिर मिरर के पास चला गया। परहैप्स, एंड वो कह रहे हैं परहैप्स, परहैप्स यानी मे बी, मे बी वो अपने रिफ्लेक्शन को पास से एंजॉय करना चाहता था। क्लोजर क्वार्टर्स यानी at close distance. I was no mere image cut in granite. I was suddenly a man of flesh and blood. Still holding my breath, I got up from my ch-, from the chair. I quietly went out through the door into the veranda. From there, I leapt into the yard and ran for all I was worth. I was no mere image cut in granite. So I was not only a image made of granite, मतलब मैं पत्थर की मूरत नहीं था, नहीं रह गया था। सडनली मैं, मेरे अंदर जान आ गया। I was man of flesh and blood, मेरे अंदर खून दौड़ रहा था, मुझे फील हुआ कि अब I am man of flesh and, मतलब उनमें पूरी जान में जान आई, एकदम स्टिफ नहीं रह गए वो, बट स्टिल अपनी सांस को कंट्रोल में रखते हुए, होल्ड करते हुए अपनी चेयर से उठे, धीरे धीरे डोर तक गए, वरांडा में गए और फिर वहाँ से वो बेसिकली भागते हुए एकदम तेज़ी से वो यार्ड में गए, बाहर के लैंड में, एंड वहाँ से भागे for all I was worth. For all I was worth का मतलब जितनी भी उनमें एनर्जी थी उसके साथ वो पूरी तरह भाग लिए। Phew, each of us heaved a sigh of relief. Somebody asked, Doctor, is your wife very fat? So जो कहानी सुन रहे थे सबने फ्यू किया कि फाइनली डॉक्टर बच गए। <laughs> You know, इतने इमर्स हो गए वो स्टोरी में एंड उनको एकदम राहत मिली कि हाँ कुछ हुआ नहीं। समबडी आस्क्ड कि डॉक्टर क्या आपकी वाइफ मोटी है? No, the doctor said, God willed otherwise. My life companion is a thin, reedy person with a gift of a sprinter. No, doctor ने क्या किया? नहीं, भगवान ने कुछ और ही सोचा था, भगवान की कुछ और ही मर्जी थी। विल्ड अदरवाइज यानी कुछ और ही मर्जी थी। My life companion, मेरी जो जीवन साथी है वो थिन है, बहुत ही पतली है, रीडी है। रीडी का मतलब होता है tall and thin, with a gift of a sprinter. And क्या चीज़ की गिफ्ट मिली है उनको? To be a sprinter. Sprinter किसे कहते हैं? बेसिकली, अ, आप उन एथलीट्स को कहते हैं, उन रेसर्स को कहते हैं जो स-, अ, शॉर्ट स्प्रिंट रेसेस करते हैं। स्प्रिंट रेसेस यानी जो शॉर्ट, अ, डिस्टेंस रेसेस होते हैं। एथलीट हू स्प्रिंट्स बेसिकली। तो बेसिकली वो टॉल है, थिन है और बहुत तेज भागती है। तो वो उनके साथ एग्जैक्टली ऑपोजिट हुआ। वो एक, अ, मोटी बीवी चाहते थे ताकि अगर उनसे कुछ गड़बड़ हो जाए तो वो भाग ले उनसे, लेकिन ये ऑलरेडी एक स्प्रिंटर निकली। Somebody else asked, Doctor, when you ran, did the snake follow you? तो किसी और ने पूछा, डॉक्टर जब आप भागे क्या स्नेक ने आपको फॉलो किया? The doctor replied, I ran and ran till I reached a friend's house. Immediately I smeared oil all over myself and took a bath. I changed into fresh clothes. Next morning at about 8:30, I took my friend and one or two others to my room to move things from there. But we found we had little things to carry. Some thief had removed most of my things. The room had been cleaned out, but not really. The thief had left behind one thing as a final insult. तो डॉक्टर ने क्या रिप्लाई दिया कि मैं भागा भागा जब तक मैं अपने दोस्त के घर नहीं पहुंचा। फिर तुरंत ही उन्होंने क्या किया, अपने पूरे शरीर पे उन्होंने तेल मला। तो स्मीयर करना यानी मलना। तो पूरा ऑयल स्प्रेड किया अपने पूरे शरीर में, उन्होंने नहा लिया। एंड ये उन्होंने क्यों किया आई एम नॉट श्योर. क्या वो सुपरस्टिशन था कि स्नेक ने उन्हें टच किया तो उन्होंने ऑयल लगाया, या यही उनका नॉर्मल रूटीन होता है कि आप ऑयल से बात करते हैं ऑयल लगा के, या उन्हें ऐसा होगा कि क्योंकि स्नेक ने टच किया तो हो सकता है उन्हें कुछ डिजीज़ ना हो जाए। सो आई एम नॉट श्योर कि ये ऑयल का पार्ट क्यों है, बट ठीक है, वी विल से कि हो सकता है उनका कुछ यही तरीका होगा बात लेने का। I change into fresh clothes, फिर उन्होंने फ्रेश कपड़े पहने। Next morning at about eight thirty, so next morning साढ़े आठ बजे वो अपने फ्रेंड को लेके अपने और एक दो लोगों को लेके अपने रूम पर गए ताकि वहाँ से चीज़ों को हटा सकें। But we found we had little to carry, but उन्होंने क्या पाया कि कैरी करने के लिए, उठाने के लिए बहुत कम सामान था। कुछ चोर ने क्या किया, पूरा most of the most of his things, तो काफ़ी सारे सामान उनके जो है उन्होंने चुरा लिए थे। रूम का पूरा सफाया हो गया था, room had been clean out, यानी पूरा सफाया हो गया था, बट पूरा सफाया नहीं हुआ था, बट नॉट रियली नहीं, पूरी तरह से सफाई नहीं हुई थी, एक चीज़ वो छोड़ के चले गए थे एज अ फाइनल इंसल्ट, एकदम फाइनल इंसल्ट की तरह। What was that I asked, तो क्या था वो, आई आस्क्ड। सो बेसिकली, uh, जो एक्चुअल ऑथर हैं या नरेटर हैं वो बोल रहे हैं कि, वो पूछ रहे हैं कि वो क्या था। सो द डॉक्टर सेड, डॉक्टर ने क्या कहा, my vest the dirty one, the fellow had such a sense of cleanliness, the rascal could have taken it and used it after washing it with soap and water. तो डॉक्टर ने कहा कि मेरी बनियान, माय वेस्ट जो गंदी थी, तो उनकी जो गंदी बनियान थी उन्होंने कहा था जो वाइट नहीं रहेगी, बेसिकली येलो सी होगी, तो वो छोड़ के चला गया। तो fellow the man had such a sense of cleanliness, मतलब उसकी कितना सफाई पसंद था वो आदमी। तो वो बोल रहे थे कि दैट रास्कल, दैट, uh, वो दुष्ट आदमी, सो रास्कल का मतलब होता है बेसिकली दुष्ट, तो वो दुष्ट आदमी लेके चला जाता और बाद में वो सोप और वाटर से, मतलब साबुन से धो लेता उसे, वो छोड़ के चला गया, वो उनके लिए एक इंसल्ट हो गया कि बेसिकली उनकी सिर्फ ख़राब सी गंदी, अ, बनियान पड़ी है। Did you see the snake the next day doctor? क्या आपने स्नेक को देखा next day doctor? The doctor laughed, I have never seen it since. It was a snake which was taken with its own beauty. Doctor हंसे और क्या बोलते हैं, मैंने उसे कभी भी नहीं देखा उस दिन के बाद। It was a snake which was taken with its own beauty. वो ऐसा सांप था जो अपने खूबसूरती के कब्जे में आ गया था। Which was taken with it यानी विच वाज अट्रैक्टेड बाय, और यू कैन से उसके कब्जे में आ गया। So this is the end of the story. Thanks for watching this video. अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो इस वीडियो को एक लाइक दीजिए, अपने कमेंट्स और फीडबैक्स कमेंट सेक्शन में लिखिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब इस गोल लोगो पे क्लिक करके सब्सक्राइब बटन दबा के कर सकते हैं। इस बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलें ताकि हमारे सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंचे। इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स के वीडियो के लिए स्टे ट्यून्ड। Bye bye.